भुने हुए चने की इतनी ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आपको बेहद ही पसंद आएगी। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमने एक कटोरा भर के भुने हुए चने ले लिया है। चने गर्मियों में खाना चाहिए, सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, चनों को थाली में डाल लेंगे। थाली में डालने के बाद इनको हाथों से इस तरह से मसलेंगे ताकि इनका जो ऊपरी परत है ये हमको इसका छुड़ाना है। जितना हो सके आप इस तरह से हाथों से मसलेंगे तो ये आराम से छूट जाएगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि पूरा छूट जाए, जितना हो सके उतना छुड़ा दीजिए। उसके बाद इस तरह का झाड़ लिए हैं और इससे हम इस तरह से छान लेंगे। तो जो हमारे मतलब छूटी है गंदगी वो नीचे चली जाएगी। ये देख लीजिए इतना निकला है, इसको हटा देंगे और चने हमारे साफ़ हो गए। आधे साफ़ हैं आधे वैसे, कोई बात नहीं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद हमने एक कढ़ाई लिया, कढ़ाई में डाला एक गिलास भर के गर्म दूध। तो हमारा गर्म दूध है तो हम इसको बस थोड़ा सा चला लेंगे। यदि आप ठंडा दूध लाते हो तो एक बॉयल दिला लीजिएगा। तो मैंने गर्म दूध का उपयोग किया। उसके बाद हमने जो चने को अच्छे से फ्रेश करके रखे हैं उन चनों को यहाँ पर डाल दिया है। डालने के बाद इसको हम चलाएंगे तो इस तरह से हमें कम से कम पाँच से सात मिनट चनों को चलाना है जब तक कि ये सारा दूध सूख ना जाए। गैस को यहाँ पे लो टू मीडियम रखना है, ज़्यादा हाई आंच बिल्कुल भी नहीं करना है। तो पाँच से सात मिनट में ये हमारा दूध अच्छे से सूख जाएगा। चने सोख लेंगे सारा दूध, क्योंकि चने सूखे हैं भुने हैं तो ये सारा दूध खुद ही पी जाएंगे। तो आप लोग देख सकते हो चलाते चलाते यहाँ पर ये दूध सूख चुका है, थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है। तो अभी हम थोड़ा सा एक मिनट के लिए और चलाएंगे। तो यहाँ पर एक मिनट और हो गए चलाते चलाते ये सारा दूध सूख गया। गैस को बंद कर दिए हैं, उसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। मिक्सर का जार में डालें आठ से दस काजू और आठ से दस बादाम। उसके बाद हम डालें दो चम्मच इसमें चीनी का पाउडर। आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो, पर डालिएगा तो अच्छा रहेगा। तो दो चम्मच हमने चीनी पाउडर डाल दिया है। उसके बाद इसको सारे ग्राइंड कर लेंगे। चीनी पाउडर हमने इसलिए डाल दिया ताकि ग्राइंड करने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो ये सारे को हमने ग्राइंड करके तैयार कर लिया। इधर भुने हुए चने जो हमने दूध के साथ पका कर रखे थे वो भी रेस्ट कर लिए हैं अच्छे से, ठंडे हो चुके हैं। तो इस, इसको डालेंगे मिक्सर जार में। मिक्सर जार में सारे चनों को डाल देंगे। डालने के बाद क्या करेंगे, इसको भी हमें एकदम महीन पीस कर तैयार कर लेना है। तो आप लोग देख सकते हैं एकदम महीन पीस कर तैयार हो चुका है। यदि ना पीसे तो आप इसमें पानी डाल लीजिएगा। तो अच्छे से पीस चुके हैं। उसके बाद एक कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में डाले हमने एक कप चीनी और आधा कप पानी। तो चीनी डालने के बाद फिर हम इसको मेल्ट होने तक चीनी पका लिए हैं। आप लोग देख सकते हैं चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तब अब हम क्या करेंगे, इसमें हम जो भुने हुए चने को हमने पेस्ट कर रखा था, उनको यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो सारे चने को, इसको पेस्ट को हम ऐड कर देते हैं। बहुत ही महीन पीसिएगा, इस बात का भी खास ख्याल रखना है। तो आप लोग देख सकते हो इसको हमने ऐड कर दिया है। अब इसको इसी के साथ चलाएँगे, चाशनी के साथ तो इस तरह से चलाते रहेंगे। तो ये आराम से अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसको दो से तीन मिनट तक पका लिए हैं। दो से तीन मिनट के पकाने के बाद हम इसमें अभी और भी चीज़ें डालना है। तो अब हम क्या डालेंगे, जो बादाम, काजू और चीनी का पीस कर रखा था, उसको भी यहाँ पर ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसको मिक्स करने के बाद हम दो से तीन मिनट और चला लेंगे ताकि ये भी अच्छे से पक जाए। तो हमें टोटल छः मिनट यहाँ पर चलाते हुए हो गए हैं। अब हमने ये कलर के लिए डाल दिया थोड़ा सा येलो कलर। आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो, पर डालेंगे तो इसे कलर अच्छा आएगा। तो हमने डाल दिया कलर के लिए, डालकर चलाते रहेंगे अच्छे से तो इसे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। तो हमको इसको भी कलर डाल के चलाते भी दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो अभी हम इसको क्या करेंगे, और भी चलाएँगे ताकि ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाए। तो हम यहाँ पर दो मिनट कलर डालने के बाद और अच्छे से चला लिए हैं। उसके बाद हम दो से चम्मच, तीन चम्मच यहाँ पर घी डालेंगे। जी हाँ, देसी घी डालिएगा, इससे शाइन आ जाएगी और रेसिपी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हो जाएगी। तो दो से तीन चम्मच हमने घी डाल दिया। घी डालने के बाद अच्छे से चलाएँगे तो ऑटोमेटिक आप लोग देख सकते हो ये अच्छे से सिमट चुका है। जब इस तरह का डो मतलब हो जाए ये, तब आप क्या करेंगे, यहाँ पर अब गैस को ऑफ़ कर देंगे और गैस ऑफ़ करने के बाद एक मिनट तक इसे, इसको इसी तरह से चलाते रहेंगे। तो एक मिनट तक हम चलाते रहे हैं, उसके बाद थोड़ा सा हम ठंडा होने के लिए छोड़े हैं, तब तक एक थाली लेंगे, थाली को अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे। तो थाली हमने अच्छे से ग्रीस कर लिया। अब हम क्या करेंगे, सारे ये चने के जो हमने बना कर रखा है उसको हम थाली पर इस तरह से रखेंगे और लगाकर हमें इसको सेट कर देना है अच्छे से। इसको मतलब आप पतला मोटा जितना रखना चाहते हो उस हिसाब से सेट कर दीजिएगा। तो ज़्यादा मोटा मत रखिएगा। तो हमने अच्छे से सेट कर दिया है। उसके बाद काजू और बादाम ले लिए हैं और उसको ऊपर से इस तरह से लगा देंगे ताकि हमारी जो हम ये बर्फ़ी बनाने जा रहे हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट और रेसिपी ये बनकर तैयार होगी। भुने हुए चने की बर्फ़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, यकीन मानिएगा फ्रेंड्स। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए। तो हमने काजू बादाम यहाँ पर अच्छे से लगा दिया है, आप लोग देख सकते हो। अब हम क्या करेंगे, इसको ठंडा होने के लिए आधे घंटे के लिए रख देंगे। तो आधे घंटे बाद मैं इसके पीसेस कट कर लेती हूँ। तो आप लोग देख सकते हो मैं इसके पीसेस कट कर रही हूँ। आप पीसेस अपने मन मुताबिक कट कर सकते हो, छोटी बड़ी मतलब जैसी भी पीसेस रखना चाहते हो। तो मैं इसके सारे पीसेस कट करके तैयार कर ली हूँ। तो अब हम क्या करते हैं, इसको एक प्लेट पर सर्व कर लेते हैं। तो आप लोग देख लीजिए कितनी ही स्वादिष्ट और टेस्टी सी ये चन, भुने हुए चने से हमने बनाकर बर्फ़ी तैयार किया। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनी है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.